नमस्कार, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है GaneshTECH यूट्यूब चैनल में। Corona के कहर से अपने फेमली को कैसे बचाएं, इसी टॉपिक पे आज हम लोग बातचीत करने वाले हैं। देखिए दोस्तों, इसका कोई एंटीडोज या दवाइयाँ अभी तक उपलब्ध नहीं है, लेकिन अपने आप को सुरक्षित आप लोग रख सकते हो इस बीमारी को पकड़ने से पहले, आप तक पहुंचने से पहले। वो कैसे रखेंगे दोस्तों, जैसे कि आप लोगों को मैं एक कहानी सुनाना चाहता हूँ। कहानी ये है दोस्तों कि कहीं आप लोगों ने देखा होगा कि आंधी तूफान आप लोगों ने ज़रूर देखा होगा अपने ज़िंदगी के लाइफ में। आंधी तूफान जिस प्रकार से आता है उस प्रकार से ये बीमारी भी आया हुआ है। तो जिस प्रकार आंधी तूफान आती है तो आप लोग अपने घर की खिड़की दरवाज़ा बंद कर लेते हो ना, इसी प्रकार का है ये बीमारी दोस्तों। आप लोगों को सतर्क हो जाना चाहिए, अलर्ट होना चाहिए, अलर्ट हो जाना चाहिए। देखिए ज़िंदगी में कम से कम मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि मेरा उम्र कम से कम 25-26 साल हो रहा है होगा, लेकिन अभी तक मैंने ऐसे लॉकडाउन अपने ज़िंदगी में कभी नहीं देखा। तो इस चीज़ को आप हल्के में बिल्कुल ही मत लीजिए, क्योंकि ये बीमारी बहुत ख़तरनाक है। तो इस चीज़ से हमें अपने आप को, अपने फेमली को किस प्रकार से बचा सकते हैं, इसी टॉपिक पे मैं आज आप लोगों को कुछ चर्चा करने वाला हूँ, बताने वाला हूँ। ओ आई ऑब्वियसली आप लोग जानते होंगे, लेकिन इस चीज़ का पालन करें, वो कह रहा हूँ मैं आप लोगों को। देखिए दोस्तों, वीडियो कई प्रकार के मैं बना रखा हूँ, लेकिन ये वीडियो बनाना मुझे बहुत ज़रूरी लग रहा है, इसलिए आप लोगों से मैं गुजारिश कर रहा हूँ कि ये पालन ज़रूर करें। देखिए, घर में अगर आप लोग सेफ्टी से रहते हो, आपके घर परिवार सेफ्टी से रहते हैं, तो दोस्तों हर आदमी अपने आप में थोड़ा सेफ्टी महसूस करते हैं। लेकिन अगर आपके परिवार में से कोई, अगर आपके घर में कोई दुखी हो जाता है तो पूरा फैमिली दुखी हो जाता है, परेशान हो जाता है। तो आप लोगों को मैं यही कहना चाहता हूँ कि अगर आपके काम घर से बाहर जाने का बिना वजह अगर काम नहीं है तो घर से बाहर ना ही निकलें। देखिए, इसमें आपका पूरा फैमिली का रिस्क बनता है, पूरा फैमिली का ऊपर, आपके पूरा फैमिली के ऊपर बात आ जाती है। तो जब तक आपका बहुत खाने पीने का ज़रूरत का सामान घर के बाहर जाके मिलता है तो तभी जाइए और वहाँ से लेके आइए, नहीं तो घर से बाहर मत निकलिए। आप लोगों से यही गुजारिश है कि इस ये बीमारी बहुत ख़तरनाक है, एक को होना होना शुरू ज़रूरी है, उसके बाद सब में फैल जाएगा दोस्तों ये बीमारी। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को मैं जो बताना चाहता हूँ इस चीज़ का अमल करें। देखिए, ये बीमारी एक दूसरे से, एक दूसरे के कांटेक्ट में आने से फैलती है। तो जितना हो सके, जितना हो सके कहीं आपको अगर घर जाने, घर से बाहर जाने की ज़रूरत पड़ती है तो आप अपने हाथ में ग्लव्स पहन के जाइए, अपने मुंह को ढक के जाइए। देखिए, आपके पास ज़रूरी नहीं है कि आपके पास मास्क ही होना चाहिए, आप कोई भी कपड़े से लपेट लीजिए, अपने चेहरे को ढक लीजिए, नाक मुंह को ढक लीजिए और जाइए। और वहाँ से जितना जल्दी हो सके, आपका काम बाहर में कितना देर का है वो जितना जल्दी हो सके, जितना काम जल्दी कर सको, और आप आके अपने घर में आराम से रहिए। यही है दोस्तों इसे, इस बीमारी से दूर रहने का लक्षण एंड तरीका। और जितना बार हो सके हाथ बार बार धोएं, अनजान लोगों से हाथ ना मिलाएं और जहाँ कहीं भी इमरजेंसी पड़ता है तभी जाएं। जैसे कि डॉक्टर के सामान, डॉक्टर के दुकान जाना है या तो खाने पीने का कोई सामान लेने जाना है तो टाइम वक्त देख के ही जाए, क्योंकि लॉकडाउन के दौरान पुलिस वाले भी जगह जगह परेशान कर रहे हैं और पुलिस वाले डंडे भी मार रहे हैं, तो इस चीज़ का भी आप लोगों को ध्यान रखना है। आप सेफ्टी दो दोस्तों, आपके फैमिली सेफ्टी, यही है आज के चर्चा। और आप लोगों को इसके सेफ्टी के बारे में आप लोगों को दो तीन टॉपिक और बता देता हूँ। अगर आपको बाहर जाना पड़ता है, कहीं बाहर चले भी जाते हो तो कहीं कई जगह हाथ है, कई जगह लग जाते हैं, तो हाथ लगने के बाद आपको घर में आने के बाद या तो कहीं भी पानी मिले आपको वहीं पे हाथ धो लेना चाहिए। और सैनिटाइज़र अगर आप यूज़ कर रहे हो तो सैनिटाइज़र का प्रयोग ज़रूर करें। इससे बचने का यही लक्षण है दोस्तों, अपने आप तक ना पहुंचने देने का। अगर अपने आप तक पहुंच गया तो दोस्तों इसका कोई एंटीडोज नहीं बनी है आज तक कि कोई इस बीमारी को, देखिए इस बीमारी को किस प्रकार से कई कई लोग ठीक हो रहे हैं कि जैसे कि सेम फ्लू का दवा या मलेरिया का दवा और ऐसे ऐसे कर दवा करके प्रैक्टिस प्रैक्टिकली ये कोई कोई लोग सही हो रहे हैं। इसका कोई एंटीडोज नहीं बना है, इसका कोई दवाई अभी तक बना ही नहीं है। तो दोस्तों ये बीमारी बहुत ख़तरनाक है, इसको जागरूक हो जाओ और अपने दिमाग और दिलों से लो इस चीज़ को और अपने फैमिली घर परिवार को सबको सेफ्टी सेफ्टी से रखो। अगर आपके बच्चे कहीं घूमने जाते हैं, खेलने जाते हैं तो वो आते हैं तो अपना हाथ पैर ज़रूर धुला के रखें। आज के लिए उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को नॉलेज भरी होगी। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो यार प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को हमारे सब्सक्राइब करें, अपने यार दोस्त तक वीडियो शेयर ज़रूर करें ताकि वो भी देखें समझें। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।